Hello friends, welcome to the Zorawar classes. आज के क्लास में हम फिर से अपने हिंदी के एमसीक्यूज़ को लेकर के आए हैं। आपका जो कल का या इसके पहले का जो वीडियो था उस पर हम लोगों ने भाषा के बारे में बात कर लिया था, ठीक है। तो भाषा के जितने भी आपके कह सकते हैं कि इम्पोर्टेंट क्वेश्चन थे वो हम लोगों ने डिस्कस कर लिया था। उसमें एक क्वेश्चन मैंने आपको होमवर्क भी दिया था जो हमारा लास्ट वाला क्वेश्चन था, तो इसका मैं एक बार आंसर आप लोग को बता देती हूँ। देखिए, क्वेश्चन था आप लोगों का कि भाषा का उद्गम हुआ है। बहुत सारे बच्चों के अलग अलग कमेंट्स आए, ठीक है। आपको बोली थी मैं कि जो आप जिसका आंसर सही रहेगा उसको पिन कर दिया जाएगा, ठीक। आप जा कर के देख सकते हैं कि जिस बच्चे का आंसर सही था वो आपके कमेंट बॉक्स में उसको पिन कर दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे जो भाषा का विकास हुआ था इसका आंसर जो सही होगा वो सी वाला आंसर सही होगा। तीसरा आंसर हमारा सही होगा कि ध्वनियों के आधार पे, किसका किसके आधार पर होगा? ध्वनियों के आधार पर होगा। देखिए, विचारों के आधार पे कभी भाषा का उद्गम नहीं हुआ है, क्योंकि विचारों को प्रकट करने के लिए हमें अलग-अलग भाषा की ज़रूरत ही क्या थी, क्योंकि हमारे पास जब लिखित और मौखिक भाषा नहीं थे, सांकेतिक भाषा था, तब भी हमारे पास विचार आराम से प्रकट हो जाते थे, ठीक है। लिपियों के आधार पे भी भाषा प्रकट नहीं हुई है, बल्कि भाषा का जो उद्गम हुआ है वो ध्वनि के आधार पर हुआ है। अलग-अलग ध्वनि होने से अलग-अलग भाषाओं का कह सकते हैं उद्गम हुआ है, ठीक है। तो हमारा जो दसवां वाला क्वेश्चन था उसका हमारा तीसरा आंसर बिल्कुल सटीक था, यही हमारा आंसर सही होगा, ठीक है। तो आज की जो हमारी क्लास होने वाली है हिंदी एमसीक्यूज के लिए, तो आज के क्लास में हम बात करेंगे अपने वर्ण विचार के बारे में, ठीक है। वर्ण विचार के बारे में बहुत ही अच्छा टॉपिक है ये आपका। यहाँ से आपके सारे कह सकते हैं एग्ज़ाम में, चाहे आप KVS के एग्ज़ाम दें या फिर किसी भी कंपटीशन लेवल का एग्ज़ाम देंगे, तो हर एग्ज़ाम में यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चूँकि अभी ctet का भी एग्ज़ाम होने वाला है बच्चों का, यूपी टेट होने वाला है और आपकी KVS की वैकेंसी है, dsssb की वैकेंसी है, तो सारे वैकेंसीज में सारे एग्ज़ाम में यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं आपके। बहुत ही कह सकते हैं कि इम्पोर्टेंट टॉपिक रहा है। तो चलिए आ जाते हैं हम अपने क्वेश्चन पे। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है वर्ण कहते हैं, ठीक है, वर्ण कहते हैं। ऑप्शंस हैं हमारे, पहला ऑप्शन भाषा एवं उसके रूपों को, दूसरा ऑप्शन है हमारा भाषा की सबसे छोटी ध्वनि को, तीसरा रंग को, या फिर चौथा शब्दों को, ठीक है। तो वर्ण किसे कहते हैं, आप इसका आंसर हमें करेंगे।
देखिए सिंपल हम जानते हैं कि जो वर्ण होता है ना, वर्ण जो होता है इसके कई आपको अर्थ देखने को मिलेंगे। जैसे वर्ण मतलब रंग भी होता है, बिल्कुल रंग होता है। और वर्ण का मतलब क्या होता है? वर्ण का मतलब अक्षर भी होता है, ठीक है, अक्षर भी होता है। और वर्ण का मतलब एक और होता है जिसको हम लोग बोलते हैं जाति, ठीक है, जाति। अब ये चूंकि अब वर्ण जो हो गए वो जात में बदल गई। पहले वर्ण जो होता था वो जन्म के आधार पे नहीं, कर्म के आधार पर विभाजित किया जाता था, ठीक है। तो यहाँ पे वर्ण के बहुत सारे कह सकते हैं कि हमें अर्थ देखने को मिलते हैं, लेकिन चूंकि हम हिंदी पढ़ रहे हैं तो हमारे हिंदी जो है उसमें वर्ण का जो अर्थ होना चाहिए वो अक्षर से होना चाहिए, ना कि रंग से या फिर ना कि किसी जाति से, ठीक है। तो हमारे जो ऑप्शन थे भाषा एवं उसके रूपों को, तो ये बिल्कुल गलत है क्योंकि भाषा और उसके रूप को हम वर्ण नहीं कह सकते हैं, ठीक है। दूसरी चीज, भाषा की सबसे छोटी ध्वनि, बिल्कुल सही, हमारा यही आंसर सही होगा। दूसरा आंसर हमारा सही होगा। वर्ण किसको कहते हैं? भाषा की सबसे छोटी ध्वनि को। देखिए बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं कि सबसे छोटी इकाई क्या होती है, इस पे बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं। जैसे आपका एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या होती है। भाषा की सबसे छोटी इकाई, सबसे छोटी इकाई क्या होती है, ठीक है। तो भाषा की जो सबसे छोटी इकाई होती है, अगर हम देखें तो लिखित आधार पे और मौखिक आधार पे हम इसको देखते हैं, लिखित और मौखिक, ठीक है। तो लिखित में क्या होगा? लिखित में हमारा होता है वर्ण, ठीक है, या इसी को हम कहते हैं अक्षर, ठीक है। और मौखिक आधार पे हम क्या कहते हैं? मौखिक आधार पे जो हो जाता है वो होती है ध्वनि, ठीक है। मौखिक आधार पे क्या हो जाएगा? ध्वनि हो जाएगा। वर्ण और अक्षर, इसको हम कभी तोड़ नहीं सकते हैं। अक्षर मतलब जिसका क्षरण ही ना हो, जिसको तोड़ा ही ना जा सके, वो क्या कहलाएंगे? अक्षर कहलाते हैं, ठीक है। तो भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या होती है? लिखित आधार पे देखेंगे तो वर्ण या अक्षर, और मौखिक आधार पे क्या होता है? ध्वनि होता है, ठीक है। तो हमारा जो पहला क्वेश्चन था वर्ण कहते हैं, तो उसका कौन सा आंसर सही होगा? दूसरा आंसर हमारा सही होगा, भाषा की सबसे छोटी ध्वनि को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। तो आज का हमारा अगला क्वेश्चन है, स्वर कहते हैं, तो स्वर किसे कहते हैं? ऑप्शंस हम देख लेते हैं। स्वतंत्र रूप से बोले जाने वाले वर्णों को, दूसरा ऑप्शन भाषा की सबसे छोटी ध्वनि को, तीसरा ऑप्शन छह वर्णों से बने शब्दों को, और चौथा इन सभी को, ठीक है। तो स्वर किसे हम कहते हैं?
देखिए, जब आप पढ़ते हैं हिंदी वर्णमाला, क्या हम पढ़ते हैं? हिंदी वर्णमाला पढ़ते हैं, तो आपको पता होगा कि हिंदी वर्णमाला को हम दो भाग में बांट करके पढ़ते हैं। एक तो पहला हमारा होता है स्वर, पहला क्या होता है हमारा? स्वर होता है, और इसके बाद देखेंगे तो दूसरा क्या होता है? व्यंजन होता है। स्वर होता है और क्या होता है? व्यंजन, जिसको हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं? वॉवेल बोलते हैं और कॉन्सोनेंट बोलते हैं। ठीक है, तो स्वर और व्यंजन होते हैं। अब अगर आपको स्वर का डेफिनेशन याद हो, या फिर हम कह सकते हैं अगर आप स्वर को समझे होंगे कि स्वर होता क्या है, तो आपको पता होगा कि स्वर ऐसा कह सकते हैं अक्षर होता है, ऐसा वर्ण होता है जो बिल्कुल स्वतंत्र होता है। बिल्कुल क्या होता है? स्वतंत्र होता है। यानी कि हम कह सकते हैं कि इनको बोलने के लिए, स्वरों को बोलने के लिए किसी अन्य वर्ण की हमें आवश्यकता नहीं पड़ती है, किसी अन्य वर्ण की हमें आवश्यकता नहीं पड़ती है। ठीक है, मैं बोल के दिखाती हूँ। जैसे आप बोलते हैं अ, अ, अ बोलने पे आपको किसी अन्य वर्ण की आवश्यकता नहीं हुई। ई बोलने पर हमें किसी अन्य वर्ण की आवश्यकता नहीं हुई। ठीक है, यही पग, पर अगर हम व्यंजन की बात करें तो व्यंजनों को बोलने के लिए अन्य वर्ण की आवश्यकता होती है, यानी कि किसकी आवश्यकता होती है? स्वरों की आवश्यकता होती है। हम बोलने की बात कर रहे हैं, लिखने की बात नहीं कर रहे हैं, क्योंकि व्यंजनों को बिना स्वरों के भी लिखा जाता है। क्योंकि अगर हम हलंत क लिख रहे हैं तो ये बिना स्वर के है, हलंत ख लिख रहे हैं तो बिना स्वर के है, यानी कि व्यंजन को बिना स्वरों की सहायता के भी हम लिख सकते हैं, लेकिन बिना स्वरों की सहायता के हम इसे बोल नहीं सकते हैं। ठीक है, तो व्यंजन जो होते हैं वो स्वतंत्र नहीं होते हैं, और स्वर कैसे होते हैं? बिल्कुल स्वतंत्र वर्ण होते हैं। अगर आपको क बोलना है, फ बोलना है, म बोलना है, मतलब कोई भी व्यंजन आपको बोलना है तो आपको स्वर की आवश्यकता होगी। बिना स्वर के आप बिना, बिना स्वर के किसी भी व्यंजन को आप नहीं बोल सकते। आप क बोलिए तो आपको क्या मिलता है? क धन अ, क्योंकि आप क बोलने पे अ लास्ट में आ जा रहा है। ठीक है, चलिए फिर हम की अगर बोले तो आ तो नहीं आ रहा है अब, लेकिन की में हमें क्या मिलेगा? हमें मिलेगा दीर्घ ई। ठीक है, तो इस तरीके से हमारा जो दूसरा क्वेश्चन है स्वर कहते हैं, तो आपको पता चल गया कि जो स्वतंत्र रूप से बोले जाते हैं, स्वतंत्र रूप से बोले जाते हैं, उन वर्णों को हम क्या कहते हैं? उन वर्णों को हम स्वर कहते हैं। तो हमारा दूसरा क्वेश्चन का पहला आंसर सही होगा। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं हम।
आज का हमारा अगला क्वेश्चन है, व्यंजन कहते हैं, व्यंजन कहते हैं, ठीक है। देखिए अभी हम स्वरों के बारे में बात कर लिए, अब हम बात करते हैं व्यंजन कहते हैं तो किसे कहते हैं व्यंजन, देख लेते हैं। मैं उस पर दूसरे वाले क्वेश्चन में पूरा आपको डिफाइन कर दी हूँ कि जिनको बोलने के लिए किसकी आवश्यकता हो, स्वरों की आवश्यकता हो, ठीक है। तो चलिए ऑप्शन देखते हैं हम अपना। पहला ऑप्शन है स्वतंत्र रूप से बोले जाने वाले वर्णों को, नहीं बिल्कुल नहीं, क्योंकि अभी बताए हैं कि जो वर्ण स्वतंत्र रूप से बोले जाते हैं, जो वर्ण कैसे बोले जाते हैं, स्वतंत्र रूप से बोले जाते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं, स्वर कहते हैं। उन्हें क्या कहते हैं, स्वर कहते हैं। तो ये हमारा ऑप्शन सही नहीं होगा। दूसरा देखते हैं, दूसरा लिखा गया है स्वरों की सहायता से बोले जाने वाले वर्णों को, ये हमारा आंसर सही होगा, क्योंकि जो स्वरों की सहायता से बोले जाते हैं उन वर्णों को हम क्या कहते हैं, उन वर्णों को हम कहते हैं व्यंजन, ठीक है। देखिए यहाँ बोलने की बात कही जा रही है, ना कि लिखने की बात कही जा रही है। अगर इसी बोलने की जगह पर हम लिखना लिख दिए होते, ठीक है, अगर हम इसकी जगह पे बोले जाने की जगह हम लिख दिए होते लिखे जाने, ठीक है, लिखे जाने वाले वर्णों को, तो ये हमारा ऑप्शन सही नहीं होता, क्योंकि बिना स्वरों के भी हम व्यंजन को लिख सकते हैं, ठीक है। तो आप जब भी आंसर करेंगे कि व्यंजन किसे कहते हैं, स्वर किसे कहते हैं, तो हमेशा याद रखिएगा कि हम उसको उच्चारण के आधार पे बांटे हैं, ठीक है, उच्चारण के आधार पे, ठीक। तो इस तरीके से जो हमारा थर्ड क्वेश्चन है, थर्ड क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सटीक आंसर हमारा दूसरा सही होगा, ठीक है। चलिए तो आज के हमारे तीन क्वेश्चन हो गए। अगले क्वेश्चन पे हम आ जाते हैं। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है संयुक्त व्यंजन, संयुक्त व्यंजन कितने प्रकार के होते हैं, संयुक्त व्यंजन कितने प्रकार के होते हैं। बहुत ही आसान क्वेश्चन है, बहुत ही बेहतर क्वेश्चन है। आप देखेंगे ना तो यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन जो है वो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं और कह सकते हैं एग्जामिनर के बहुत फेवरेट क्वेश्चन होते हैं ये कि संयुक्त व्यंजन कितने प्रकार के होते हैं, और इसके बाद संयुक्त व्यंजनों को वो दे देता है कि कैसे ये बने हैं, किन व्यंजनों से मिलकर के बने हुए हैं, ठीक है। तो देखिए जो संयुक्त व्यंजन होते हैं ना, इनकी संख्या चार होती है। इनकी संख्या कितनी होती है, चार होती है। आप पढ़े होंगे श, त्र, ज्ञ और एक आप पढ़ते होंगे स्र। क्या पढ़ते हैं, स्र, ठीक है। जैसे हम लिखते हैं मिश्रण तो उसमें स्र जो आता है, ठीक है। तो ये चार जो होते हैं ये क्या होते हैं, ये चार संयुक्त व्यंजन होते हैं। ये चार क्या होते हैं, संयुक्त व्यंजन होते हैं। अब हम देखेंगे कि अगर ये संयुक्त है मतलब ये दो व्यंजनों से मिलकर के बने हुए हैं, तो किन किन व्यंजनों से इनका निर्माण हुआ है हम इसको देख लेते हैं।
देखिए जो छ है तो इसका निर्माण किससे हुआ है? इसका निर्माण आप देखेंगे तो पहले तो हम क लेते हैं, ठीक, क लेते हैं और इसके बाद हम लेंगे मूर्धन्य स। क्या लेंगे? मूर्धन्य स। तो क्ष का निर्माण हुआ है क और मूर्धन्य श से। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये। क और मूर्धन्य स से किसका निर्माण हुआ है? क्ष का निर्माण हुआ है, ठीक है। अगर आप इसको और डिफाइन करना चाहते हैं तो आप इस तरीके से भी लिख सकते हैं, क, हलंत क रहेगा, फिर हलंत श रहेगा और फिर क्या रहेगा? अ रहेगा। तो इस तरीके से भी आप इसको लिख सकते हैं, ठीक है। तो आप अपने एग्जाम हॉल में देखेंगे कि किस तरीके से आपके ऑप्शन बने हुए हैं, ठीक। दूसरा इसके बाद देखते हैं त्र। त्र, तो त्र को बोलने पे ही आपको पता चल रहा है कि इसमें त मिला हुआ है और साथ में क्या मिला हुआ है, र मिला हुआ है। इसको भी हम इस तरीके से लिख सकते हैं, हलंत त, फिर लिखेंगे हलंत र और फिर क्या लिखेंगे अ, ठीक है। तो ये क्या हो गया? त्र हो गया, ठीक। फिर बात आती है ज्ञा की। ज्ञा से हम क्या लिखते हैं? ज्ञानी लिखते हैं, ठीक है। तो ज्ञा कैसे बना हुआ है? ज्ञा बनता है ज से और फिर बनता है इया से, ज से और इया से, ठीक है। और इसके बाद हम बात करते हैं स्र की। तो स्र बना हुआ है तालव्य श से और र से, तालव्य स से और र से बना हुआ है हमारा स्र, ठीक है। तो ये आप बहुत अच्छी तरीके से याद रखिएगा कि किन दो वर्णों के संयोग से हमारा ये संयुक्त व्यंजन बना हुआ है। बहुत ही इम्पॉर्टेंट है ये, क और स से मिलकर के बना हुआ है क्षत्रिय वाला छ, फिर त और र से बना हुआ है त्र, ज और इया से बना है ज्ञा और स और र से बना हुआ है स्र, ठीक है। तो संयुक्त व्यंजनों की संख्या कितनी होगी? चार, ठीक है। I think आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। आप अपने एग्जाम हॉल में जो भी आपके ऑप्शन रहेंगे, सटीक आंसर जो उसके लिए बनेगा उसके अकॉर्डिंग आप टिक करिएगा। जैसे आपके एग्जाम हॉल में इस तरीके से भी क्वेश्चन बन सकते हैं या आपके ऑप्शन जो होंगे वो इस तरीके से भी घुमा करके दिया होता है, ठीक है। तो आ जाते हैं आज के हम अपने अगले क्वेश्चन पे, जो हमारा पांचवा क्वेश्चन है। चलिए, तो हमारा पांचवा क्वेश्चन है, हिंदी वर्णमाला में, हिंदी वर्णमाला में व्यंजन वर्णों की संख्या होती है। हिंदी वर्णमाला में व्यंजन वर्णों की संख्या होती है। देखिए बहुत ही आसान क्वेश्चन है कि हिंदी वर्णमाला में व्यंजन वर्णों की संख्या कितनी होती है। आप अगर देखें तो जो हमारा हिंदी वर्णमाला है ना, इसमें तो हम पहले 25 वर्गीय व्यंजन को रखते हैं, 25 वर्गीय व्यंजन को रखते हैं। अब ये वर्गीय व्यंजन क्या होते हैं, देखिए आपको पता होगा क वर्ग, क वर्ग। अब क वर्ग कहने से आप पूरा देखेंगे क, ख, ग, घ और अंगा। अंगा में कंफ्यूज मत होइएगा, बहुत सारे बच्चे ऐसे बिंदी नीचे लगा देते हैं, ये ढ हो जाता है, उत्क्षिप्त व्यंजन में आ जाता है, अंगा में बिंदी बगल में लगती है, ठीक है। फिर क्या होता है, च वर्ग होता है, च वर्ग, तो इसमें आएगा च, छ, ज, झ, इ, ठीक है। फिर क्या आता है, ट वर्ग, ट वर्ग में भी होगा ट, ठ, ड, ड, ड़, ठीक है। फिर आएगा त वर्ग, इसमें होगा त, थ, द, ध, न। फिर क्या आता है हमारा, प वर्ग आता है, ठीक है। तो आप देखें तो इसमें से इधर से आपको पांच मिलेंगे, पांच व्यंजन मिलेंगे और इधर से भी पांच व्यंजन मिलेंगे। मतलब एक तरीके से देखें तो आप इसको चाहे क्षैतिज देखिए या, या ऊर्ध्वाधर, ठीक है, मतलब या फिर हॉरिजेंटल देखें, इस तरीके से करके देखेंगे तो इसमें कितने आएंगे, 25 वर्ग हो, मतलब 25 व्यंजन होते हैं, इसीलिए इनको हम वर्गीय व्यंजन भी कहते हैं। 25 व्यंजन होने से हम इनको क्या कहते हैं, वर्गीय व्यंजन होते हैं। तो पहले तो हम इनको रखेंगे कि ये 25 हमारे हो गए, ठीक। इसके बाद आपको इसमें मिलेंगे अंतस्थ व्यंजन। क्या मिलते हैं, अंतस्थ व्यंजन मिलते हैं। अंतस्थ व्यंजन कौन कौन से हैं, तो अंतस्थ व्यंजन तो है य, व, र, ल, ये हमारे अंतस्थ व्यंजन हो गए। और फिर इसके बाद उष्म व्यंजन, उष्म व्यंजन, तो उष्म व्यंजन कौन कौन से हैं हमारे पास, उष्म व्यंजन है स, ख, श, ह, ठीक है। तो इस तरीके से आप देखें तो ये 25 हो गए और उसके बाद ये चार अंतस्थ व्यंजन, 25 हमारे वर्गीय व्यंजन, चार अंतस्थ व्यंजन और चार उष्म व्यंजन। तो इन सबको आप मिला लेंगे तो जो हमारे हिंदी वर्णमाला में व्यंजनों की संख्या होती है वो कितनी होती है, 33 होती है। कितनी होती है, 33 होती है, ठीक है। 33 मीन्स 33, 33, ठीक है। तो इस तरीके से जो हमारा पांचवा क्वेश्चन था, पांचवे का हमारा चौथा वाला आंसर सही हो जाएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। तो आज का हमारा अगला क्वेश्चन है हिंदी वर्णमाला में स्वरों की संख्या। तो हिंदी वर्णमाला में स्वरों की संख्या कितनी होती है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। हिंदी वर्णमाला में स्वरों की संख्या कितनी है, ऑप्शंस हैं आपके 9, 10, 11 या फिर 13। 9, 10, इलेवन या फिर थर्टीन। हिंदी वर्णमाला में जो हिंदी का पूरा वर्णमाला होता है उसमें कितने वॉवेल होते हैं, कितने वॉवेल होते हैं, ठीक है। देखिए आप पूरा पहले लिख लीजिए, ठीक, पूरा लिख लीजिए। अ आ इ ई उ ऊ री। कितने सारे बच्चे होंगे जिनको ये भी भूल जाता होगा, ठीक है। ए ए ओ औ अंग अ, ठीक है। देखिए ये जो होते हैं, जब आप हिंदी वर्णमाला पढ़ेंगे तो हिंदी वर्णमाला में यहाँ पे जो सबसे पहले ऊपर की हमारी दो लाइनें होती हैं वो स्वरों की होती हैं, ठीक है, जिसमें इस तरीके से आपको लिखा हुआ मिलता है, ठीक है। तो अब हम काउंट करते हैं कि हिंदी वर्णमाला में स्वर कितने होते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, ऊपर वाली लाइन में हमें सात मिले, ठीक है। फिर आठ, नौ, दस, ग्यारह, ठीक है। यानी कि जो हिंदी वर्णमाला है उसमें स्वरों की संख्या टोटल कितनी होती है, ग्यारह होती है। अब कुछ लोग सोच रहे होंगे कि मैंने तो दो छोड़ दिया, अंग और अह को मैंने छोड़ दिया, तो बिल्कुल मैंने छोड़ दिया क्योंकि जो अंग और अह है इनको हम स्वर नहीं कहते हैं, इनको हम बोलते हैं अयोगवाह। इनको हम क्या बोलते हैं, इनको हम बोलते हैं अयोगवाह। अयोगवाह मतलब होता है कि जिनको ना तो स्वरों में स्थान मिला है ना तो व्यंजनों में स्थान मिला है, यानी कि वो किसी के भी साथ नहीं जाते, वो बिल्कुल फ्री हैं, ठीक है। तो अंग और अह क्या हो जाएंगे, अयोगवाह हो जाएंगे। और हमारे हिंदी वर्णमाला में स्वरों की संख्या कितनी हो जाती है, हिंदी वर्णमाला में स्वरों की संख्या ग्यारह हो जाती है। अब इसी में हम एक क्वेश्चन आप लोगों से पूछ लेते हैं, आप सब बताएंगे कि हिंदी वर्णमाला में मूल स्वरों की संख्या कितनी है, मूल स्वरों की संख्या कितनी है। इसका आंसर आप सब हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि हिंदी वर्णमाला में मूल स्वर कितने होते हैं, ठीक है। तो जो हमारा छठा क्वेश्चन था उसका हमारा तीसरा आंसर सही हो जाएगा, थर्ड वाला ऑप्शन सही होगा ग्यारह, ठीक है। हिंदी वर्णमाला में स्वरों की संख्या कितनी होती है, ग्यारह होती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट मूव करते हैं, तो आ जाते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन पे। अब देखिए पूछा गया है य र ल व व्यंजन कहलाते हैं, य र ल व व्यंजन कहलाते हैं, क्या कहलाते हैं, उसमें व्यंजन कहलाते हैं? नहीं, उसमें व्यंजन नहीं कहलाते हैं, क्योंकि आपको बहुत अच्छी तरीके से पता है कि उसमें व्यंजन जो होते हैं वो श होता है, फिर स होता है, फिर स होता है और फिर ह होता है, ठीक है।
तो ये हमारे उसमें व्यंजन होते हैं। अच्छा, इस स का उच्चारण कैसे होता है? तो इस स का उच्चारण होता है तालव्य से। कहाँ से होता है? तालु से होता है इसको, इसलिए हम तालव्य श बोलते हैं। और ये जो दूसरा वाला स है इसका उच्चारण होता है मूर्धा से, इसीलिए इसको हम क्या बोलते हैं? मूर्धन्य श बोलते हैं, ठीक है। इस स के उच्चारण में हमारी जो जिह्वा, जो जीभ होती है हमारी, जो टंग होता है, वो कहाँ छूता है? दांत को छूता है, इसलिए इसको हम दंत श बोलते हैं, ठीक है। और ह का उच्चारण कहाँ से होता है? ह का उच्चारण होता है कंठ से, ठीक है। तो ये मैंने आपको उच्चारण स्थान भी बता दिया। अच्छा, इनको हम उसमें व्यंजन क्यों कहते हैं? उसमें व्यंजन क्यों कहते हैं? क्योंकि आपको पता होगा बहुत अच्छी तरीके से कि उसमें मतलब होता है गर्म, और इन व्यंजनों को बोलने में कहीं ना कहीं हमारी जो जीवा होती है हमारे मुख के अंदर एक रगड़ सी होती है, जिसके वजह से कुछ गर्माहट सी महसूस होती है, इसलिए हम इनको क्या बोलते हैं? उसमें व्यंजन बोलते हैं। लेकिन हमें, हमसे तो यहाँ पे पूछा है य र ल व, तो य र ल व अनुस्वार नहीं होते हैं, अनुनासिक नहीं होते हैं, बल्कि ये क्या होते हैं? ये होते हैं अंतस्थ व्यंजन, ठीक है। अनुस्वार व्यंजन किसे कहते हैं, अनुनासिक व्यंजन कहते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो बच्चे पेड कोर्स में खुद को इनरोल कर लिए होंगे ना, उनको बहुत अच्छी तरीके से पता होगा। वहाँ पर बहुत सारी चीज़ें कि कैसे अनुस्वार व्यंजनों का प्रयोग कहाँ होता है, किनको हम कहते हैं, या अनुनासिक व्यंजन क्या होते हैं, इनका प्रयोग कहाँ करते हैं, ये सारी चीज़ें वहाँ पर बहुत अच्छे से डिफाइन की गई हैं, ठीक है। तो आप जा कर के वहाँ पे उसको विजिट करिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। तो आ जाते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन पे। आज का हमारा अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा अयोगवाह है? देखिए ये क्वेश्चन पूछ लिया, अभी मैंने इसके बारे में आपको बताया था, इनमें से अयोगवाह कौन सा है। तो आप लोगों को अगर याद हो तो स्वर में हमें लास्ट में मिला था अंग, और क्या मिला हुआ था? अह मिला हुआ था, ठीक है। तो अह तो यहाँ पे है नहीं, अंग है, ठीक है। तो हमारा जो थर्ड ऑप्शन है, थर्ड वाला हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा। अयोगवाह क्या है? अंग अयोगवाह की श्रेणी में आता है, ठीक है। चलिए आ जाते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। इनमें से कौन सा उष्म व्यंजन है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ये भी मैंने अभी आपको अगले वाले क्वेश्चन में डिफाइन किया है कि उसमें व्यंजन कौन सा है, ठीक है। ध्यान से देख लीजिए आप लोग कि उसमें व्यंजन कौन कौन से हैं, श, ख, स, ह, ठीक है। तो यहाँ हम अपने ऑप्शन को पढ़ लेते हैं। ऑप्शन है हमारा पहला य, दूसरा ऑप्शन है श, तीसरा ऑप्शन है ध और चौथा ऑप्शन है म, ठीक। देखिए जो लोग तुक्का मारेंगे ना उनको लगेगा अच्छा इन सब में हलंत नहीं है, इन सबसे डिफरेंट यही लग रहा है तो यही सही हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि एग्जाम में जो लोग किसी क्वेश्चन को लेकर के श्योर नहीं रहते, ऑप्शन समझ में नहीं आता, वो देखते हैं कि क्या सबसे डिफरेंट है। भैया मैं तो ऐसे ही करती हूँ, तो शायद आप लोग भी ऐसे ही करते होंगे।
तो जो लोग इस तरह से तुक्का लगाएंगे उसका चौथा वाला जो ऑप्शन सही कर देंगे उनका गलत हो जाएगा। तो अभी हम बताए हैं आप लोगों को कि जो उसमें व्यंजन है वो स है, ठीक है, स है, हमारा दूसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। और ये कौन सा स है, इसका उच्चारण कहाँ से होता है, तालु से होता है, इसीलिए इसे हम कौन सा स बोलते हैं, तालव्य स बोलते हैं, ठीक है। तो नौवे का जो हमारा ऑप्शन है वो दूसरा बिल्कुल सही होगा, उसमें व्यंजन क्या होगा, श, ठीक। आ जाते हैं आज के अपने लास्ट वाले क्वेश्चन पे, ठीक है। आज का हम लास्ट अपना क्वेश्चन विजिट करते हैं। विसर्ग का उच्चारण किस प्रकार होता है? विसर्ग का उच्चारण किस प्रकार होता है? अब जिसको विसर्ग नहीं पता है उसे हम बता दें कि जब अभी अयोगवाह में अंग और अह हम बताए हैं तो ये वाला जो है इसको हम विसर्ग कहते हैं, यानी कि इस तरीके से जो हम दो बिंदियां लगाते हैं इसे हम विसर्ग कहते हैं। और आप जब मैथ पढ़ेंगे ना तो मैथ में इसे हम क्या बोलते हैं, अनुपात बोलते हैं। क्या बोलते हैं, अनुपात बोलते हैं, रेशियो बोलते हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपका होमवर्क रहेगा, आप हमें इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताएंगे। फिर से जिस बच्चे का आंसर सही रहेगा पहले आएगा उसको मैं पिन करूंगी, ठीक है। और ये हमारी रेगुलर के क्लासेस में चलते रहेंगे। लास्ट क्वेश्चन जो होंगे वो आपके होमवर्क रहेंगे और उस होमवर्क का मैं आंसर अगले वीडियो में आपको बताऊंगी, ठीक है। तो आज का जो दसवां क्वेश्चन है उसका हमें आप आंसर कमेंट बॉक्स में बताएंगे। और गाइज अगर आपको पसंद आया हो हमारा वीडियो तो आप चैनल को सब्सक्राइब करिए अगर आप चैनल पे नए हैं तो, और अपने फ्रेंड को शेयर करिए, साथ में चैनल को लाइक करिए, ठीक है। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you दोस्तों।